आज हम इस आर्टिकल में आपको मनोविज्ञान से जुड़े महत्वपूर्ण और रोचक मनोवैज्ञानिक तथ्य के बारे में बताने वाले हैं, किसके बारे में जानकर आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे। इसके साथ ही आप ही रोचक मनोवैज्ञानिक तथ्य के सहारे किसी भी व्यक्ति की मानसिक स्थिति को जाने सके। एक, मनोविज्ञान के अनुसार लोग आपके बारे में कुछ अच्छा सुनने पर कम यकीन करते हैं, लेकिन बुरा सुनने पर तुरंत यकीन कर लेते हैं। दो, मनोविज्ञान के अनुसार अगर किसी पुरुष को किसी के बात से तकलीफ पहुंचा हो तो वो उसे भूल जाता है पर माफ नहीं करता। लेकिन अगर किसी महिला को किसी के बात से तकलीफ पहुंची हो तो वो उसे माफ तो कर देती है पर भूलती नहीं। तीन, एक इंसान के लिए सबसे मुश्किल काम में से एक है खुद को यह समझाना कि अब उसे किसी की परवाह नहीं है। चार, खुद पर खर्च करने की जगह हम जितना अधिक दूसरों पर खर्च करते हैं हम उतना ही अधिक खुश रहते हैं। पाँच, यदि आप किसी को अपने लक्ष्य बता देते हैं तो आपके सफल होने की संभावना कम हो जाती है। इसके विपरीत आप जितना अधिक अपने लक्ष्य को गुप्त रखते हैं आपके सफल होने की संभावना उतनी ही ज़्यादा हो। छः, नब्बे प्रतिशत लोग संदेश में अधिकतर उन्हीं चीज़ों को लिखते हैं जिन्हें वो खुद कह नहीं सकते। सात, अधिकतर लोगों को अपना सबसे पसंदीदा इसलिए पसंद होता है क्योंकि वो उसके जीवन के किसी असल घटना के साथ जुड़ा होता है। आठ, अठारह से तैंतीस साल की उम्र के व्यक्ति सबसे ज़्यादा तनाव में रहता है। इस उम्र के बाद धीरे धीरे तनाव कम होता जाता है। नौ, आप अपनी भावनाओं को जितना अधिक छिपाओगे दूसरे व्यक्ति के लिए आपको समझना उतना ही मुश्किल होता जाएगा। और दस, जो लोग ज़्यादा कॉमेडियन और मजाकिया होते हैं वे ज़्यादा उदास और तनाव में रहते हैं। ग्यारह, इंसानों का दिमाग आधे से अधिक समय केवल यादों को दोहराता रहता है। बारह, मनोविज्ञान के अनुसार जो लोग बुद्धिमान होते हैं वो दूसरों के मुकाबले खुद को कम आंकते हैं।
तेरह। जब कोई व्यक्ति पुराने समय को याद करता है तो उसे सबसे अधिक यह याद आता है कि उसने ऐसा पहले कब किया था। चौदह। जब कोई भी व्यक्ति हमसे यह कहता है कि मुझे आपसे बात करनी है तो हमें हाल ही में किए गए अपने सारे बुरे काम एक पल में याद आने लगते हैं। पंद्रह। जो लोग अधिक हंसते हैं उनमें मानसिक दर्द सहने की शक्ति साधारण व्यक्ति के मुकाबले कई गुना अधिक होता है। सोलह। किसी व्यक्ति के साथ अधिक समय बिताने से आप उसकी आदतें अपनाने लगते हैं, इसलिए सोच समझकर दोस्त बनाएं। सत्रह। नब्बे प्रतिशत लोगों का दिमाग यह सोचता है कि समय कुछ पल के लिए पीछे चला जाए। अठारह। अगर कोई भी व्यक्ति अपने नाखून को अधिक चबाता है तो इसका मतलब यह है कि वह परेशान है। उन्नीस। मनोविज्ञान के अनुसार अगर कोई व्यक्ति अपने साथ अधिक तकिए लेकर सोता है तो इसका मतलब यह है कि कि वो खुद काफ़ी अकेला महसूस करता है। बीस। कोई भी व्यक्ति दिन की बजाय रात को आसानी से रो सकता है। इक्कीस। अगर आप किसी के बारे हर समय सोच रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप उसे बहुत अधिक मिस कर रहे हैं।